दोस्तों, आज हम लोग सीखेंगे how squirrel cage induction motor works. Squirrel cage induction motor Kaam Kaise Karta Hai, इसका वर्किंग प्रिंसिपल कैसे होता है, इसके बारे में आज थोड़ा हम लोग जानकारी लेंगे या नॉलेज लेंगे। Squirrel Cage Motor को भी दोस्तों हम लोग इंडक्शन मोटर कह सकते हैं। दोस्तों Squirrel Cage Motor का दोस्तों जो रोटर होता है उसका जो डिजाइन किया गया है दोस्तों वो स्क्विरल केज टाइप का डिजाइन किया गया है दोस्तों, इसलिए उसको दोस्तों Squirrel Cage Motor कहते हैं। Squirrel Cage Motor का दोस्तों जो रोटर होता है स्टील बार से लेमिनेटिंग किया हुआ होता है। स्टील का दोस्तों जो रोटो सिलेंडर रहता है दोस्तों उसको कॉपर वायर या एल्यूमिनियम वायर से दोस्तों वाइंडिंग किया हुआ होता है। और दोस्तों वायर का दोस्तों जो एंड पॉइंट रहता है दोस्तों उसको शॉर्ट सर्किटेड किया जाता है। Squirrel Cage Motor को दोस्तों ऑपरेट करने के लिए दोस्तों पहले एसी सप्लाई दिया जाता है स्टेटर में। ये एसी सप्लाई देने के बाद दोस्तों स्टेटर में एक मैग्नेटिक फील्ड या मैग्नेटिक फ्लक्स दोस्तों तैयार होता है। ये मैग्नेटिक फ्लक्स तैयार होने के बाद दोस्तों उस पर एक ईएमएफ दोस्तों इंड्यूस्ड होता है। स्टेटर और रोटर के बीच में दोस्तों हल्का एक एयर गैप रहता है। ये जो स्टेटर का इंड्यूस्ड ईएमएफ होता है दोस्तों ये रोटर का दोस्तों जो वायर होता है इसमें भी दोस्तों मैग्नेटिक फ्लक्स तैयार करता है। उसके बाद रोटर में भी दोस्तों एक इंड्यूस्ड ईएमएफ तैयार होता है। इंड्यूस्ड ईएमएफ के वजह से दोस्तों रोटर भी दोस्तों रोटेट होने लगता है। रोटर जब दोस्तों रोटेट होता रहता है दोस्तों स्टेटर का दोस्तों जो मैग्नेटिक फ्लक्स होता है उसको मैचअप या कैचअप करने की कोशिश करता है, लेकिन कैचअप नहीं कर पाता। स्टेटर का दोस्तों जो मैग्नेटिक फ्लक्स होता है रोटर उस फ्लक्स को कट करता रहता है। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है Squirrel Cage Motor दोस्तों। आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके कुछ नया उम्मीदों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।